Poha हर एक स्टेट में अलग अलग तरीके से बनाया जाता है। आज दोस्तों मैं आपको बताऊंगा होटल और रेस्टोरेंट में कैसे poha बनाया जाता है, कैसे इतना टेस्टी poha होता है। वीडियो में बने रहिए, मैं आपको बताऊंगा poha की रेसिपी स्टेप बाय स्टेप। तो चलिए दोस्तों poha बनाना शुरू करते हैं।
Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
तो मैंने यहाँ पे लिया है 200 ग्राम poha, जिसे चिड़वा के नाम से भी हम जानते हैं। तो ये मैंने यहाँ पे 200 ग्राम poha ले लिया है। इसके बाद poha में बहुत सारी डस्ट होती है, तो सबसे पहले आपने एक बाउल ले लेना है, Pohe को बाउल में डालना है और उसके बाद poha को 2-3 पानी से अच्छे से धो लेना है। तो ये देखिए मैंने एक पानी से poha को धो दिया है। थोड़ा सा पानी और डाल देंगे और इसे हल्के हल्के हाथ से इस तरीके से आपने मिक्स कर लेना है और जो डस्ट होगी वो निकल जाएगी। तो यहाँ पे मैंने poha छान लिया है और एक छन्नी में डाल दिया है। Pohe से पानी निकल जाए, poha बिल्कुल एकदम सॉफ्ट हो जाएगा, तब तक और तैयारियां कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है सबसे पहले एक टेबल स्पून Refined oil, 50 ग्राम मैंने पीनट लिया है, हाफ टी स्पून हल्दी powder, half teaspoon mustard seed, 50 gram butter लिया हुआ और 50 ग्राम हरे मटर, नमक लिया हुआ और बारीक कटे हुए हरा धनिया, साथ में मैंने लिए हुए बारीक कटे गाजर, बारीक कटा प्याज, हरी मिर्च, लाल मिर्च, Curry Patta 12 से 15 और 2 नींबू। तो ये सब तैयारियां हो चुकी है और poha भी बिल्कुल सॉफ्ट हो गया, ये देखिए। और Pohe को मैंने एक बाउल में डाल दिया है। तो देखिए Pohe बाउल में डाल दिया है और जो मैंने हल्दी ली थी दोस्तों वो मैंने Pohe के अंदर डाल दी है। हल्दी के साथ Pohe को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से आपने भी ट्राई करना है, poha बहुत ही अच्छा बनेगा। बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड कर लेंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मिक्स हो चुका है। अब एक मैंने यहाँ पे फ्राई पैन लिया है, फ्राई पैन को अच्छे से गर्म कर लेंगे और इसके बाद हाफ टेबल स्पून इसमें ऐड करेंगे Refined oil. Refined oil को अच्छे से गर्म कर लेंगे। तो Refined oil हो चुका है गर्म। अब इसमें ऐड करेंगे पीनट। पीनट को हमें यहाँ पे हल्के से फ्राई करने हैं। तो ये देखिए हमारे जो Peanuts है उनका कलर हल्का सा चेंज हो चुका है, पीनट फ्राई हो गए हैं। पीनट को मैंने निकाल दिया। अब ऐड करेंगे उसी तेल में हाफ टी स्पून सरसों के दाने यानी मस्टर्ड सीड। इसे हल्का चटकने देंगे और इसके बाद ऐड करेंगे जीरा साबुत। कहीं जीरा साबुत डालते हैं दोस्तों और कहीं नहीं डालते हैं, तो मैंने यहाँ पे जीरा साबुत डाल दिया है। जीरा साबुत को भी चटकने देंगे।
इसके बाद प्याज को ऐड कर लेंगे। प्याज मैंने एकदम फाइन चॉप नहीं किया और गाजर को भी फाइन चॉप नहीं किया, मोटा मोटा रखा है और हरी मिर्च और लाल मिर्च को भी मैंने ऐड कर दी है। अब इन्हें हल्का सा सोते फ्राई करेंगे और इसके बाद Butter ऐड कर लेंगे। Butter मैंने पहले इसलिए ऐड नहीं किया है, Butter जल जाता है तो Butter ऐड कर लिया है। और ये देखिए अभी भी कलर सब्जियों का अच्छा लग रहा है आपको। और मटर दाना 50 ग्राम ऐड कर दी है। साथ में 15 से 18 लगभग मैंने यहाँ पे Curry Patta ऐड कर लिया है और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी ऐड कर लेंगे। एक चुटकी हल्दी पाउडर और नमक स्वाद अनुसार। Butter भी डाला तो उसमें भी नमक होता है तो नमक मैंने ऐड कर दिया है। अब इन सब चीज़ों को अच्छे से आपने मिक्स कर लेना, जैसे मैंने मिक्स किया। ये देखिए कलर बहुत ही अच्छा है। और इसके बाद इसमें poha ऐड करेंगे। तो ये देखिए दोस्तों poha मैंने ऐड कर लिया है। गैस की जो फ्लेम है वो बिल्कुल स्लो है, फास्ट पे आपने poha नहीं बनाना है, नहीं तो poha आपका कड़क हो जाएगा। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से आपने poha हमारा लगभग तैयार हो चुका है और इसके बाद गैस को बिल्कुल स्लो कर देंगे। आप चाहें तो बंद भी कर सकते हैं और Lemon Juice ऐड कर लेंगे, जो मैंने नींबू का रस निकाला था वो भी ऐड कर लेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जो नींबू का रस है वो पूरे पोहे में अच्छे से सब पे बराबर एक टेक्सचर आना चाहिए। तो ये देखिए अच्छे से मिक्स कर दिया है। और इसके बाद थोड़ा सा मैंने चेक किया था तो नमक कम था, नमक ऐड कर दिए। नमक दोस्तों आप हमेशा अपने हिसाब से डालिए। और अब बारीक कटा हुआ हरा धनिया, दोस्तों कहीं पोहे में आलू भी डालते हैं तो मैंने यहाँ पे पोहे में आलू नहीं डाला है। और ये सब मिक्स करेंगे अच्छी तरीके से। पोहे का आप कलर देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया है अभी भी। और अब दोस्तों हमें इसमें ऐड करना है Peanuts. तो ये देखिए Peanuts भी ऐड कर दिए हैं और अब Peanuts को और पोहे को एक साथ मिक्स करना है। ये देखिए तो पोहे का आप कलर देख सकते हैं, आप कलर देख के बता सकते हैं कि हमारा जो ये poha है वो कितना बढ़िया और अच्छा बना है। और आपसे भी ऐसे ही बनेगा अगर आप इस पोहे की रेसिपी को आप ट्राई करते हैं तो। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं दोस्तों एक नए रेसिपी के साथ, तब तक जुड़े रहिए अपने YouTube channel cooking with Manoj के साथ। Thank you so much.